राहुल को देश की सर्व समाज की चिंता है, लिहाजा उन पर ओबीसी विरोधी होने का आरोप बेबुनियादी बताते हुए गृहमंत्री ने भाजपा के बौखलाहट के बारे में बताया। साथ ही गृहमंत्री ताम्रध्वज साहू ने प्रधानमंत्री मोदी से अडानी के साथ रिश्ते के बारे में पूछा।
राहुल गांधी की बढ़ती लोकप्रियता से बौखलाकर भाजपा उन पर पिछड़ा वर्ग विरोधी होने का गलत आरोप लगा रही है। राहुल गांधी एक बड़ी राष्ट्रीय दल के नेता हैं, उन्हें देश के सर्व समाज की चिंता है, लिहाजा उन पर ओबीसी विरोधी होने का आरोप सिरे से बुनियाद है। देश भर के सभी बड़े शहरों में अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की ओर से कांग्रेस नेता पत्रकारों से मुखातिब लगातार हो रहे हैं और अपनी बातें रख रहे हैं। इसी कड़ी में छत्तीसगढ़ के गृह मंत्री ताम्रध्वज साहू ने दुर्ग में एक पत्रकारिता वार्ता ली और कहा, अपने परम मित्र अडानी को बचाने के लिए पीएम मोदी लोकतंत्र का गला घोट रहे हैं। राहुल गांधी को निशाना बनाया जा रहा है क्योंकि उन्होंने मोदी से अडानी के बारे में पूछा था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस लोकतंत्र को बचाने के लिए सब कुछ करेगी। उन्होंने ये भी कहा कि राहुल गांधी ने संसद में अपने भाषण में अडानी महाघोटाले पर दो सीधे सवाल पूछे, क्या अडानी की शेल कंपनियों में बीस हजार करोड़ या तीन मिलियन डॉलर है? अडानी इस पैसे को खुद कमा नहीं सकता क्योंकि वो इंफ्रास्ट्रक्चर बिजनेस में है। ये पैसा कहाँ से आया? किसका काला धन है? ये किसकी कंपनियाँ हैं? ये कंपनियाँ डिफेंस फील्ड में काम कर रही है, कोई क्यों नहीं जानता ये किसका पैसा है? प्रेस वार्ता के दौरान गृहमंत्री ताम्रध्वज साहू ने ये सब सवालात दागे और पूछा कि प्रधानमंत्री मोदी का अडानी से क्या रिश्ता है। उन्होंने ये भी कहा कि अडानी के घोटाले पर संसद में राहुल गांधी के भाषण के ठीक नौ दिन बाद उनके खिलाफ मानहानि का मामला फिर से शुरू हो गया। राज्यसभा में कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के भाषण से अडानी घोटाले के महत्वपूर्ण अंश और राहुल गांधी के भाषण को संसद के रिकॉर्ड से हटा दिया गया। और राज्यसभा में कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के भाषण से अडानी घोटाले के महत्वपूर्ण अंश और राहुल गांधी के भाषण को संसद के रिकॉर्ड से हटा दिया गया, क्यों? गृह मंत्री ने यह भी कहा कि संसद के बजट सत्र के चल रहे दूसरे भाग में भारत के इतिहास में पहली बार एक सत्तारूढ़ पार्टी भाजपा संसद को बाधित कर रही है और काम नहीं करने दे रही है। ये अडानी को बचाने के लिए ध्यान भटकाने की साजिश है, जबकि संयुक्त विपक्ष इस पर संयुक्त संसदीय समिति चाहता है। राहुल गांधी पर भाजपा मंत्रियों द्वारा हमला किया जा रहा है। लोकसभा अध्यक्ष को राहुल ने दो लिखित अनुरोध किए थे कि उनको संसद में जवाब दें। इसके बाद तीसरी बार अध्यक्ष से मीटिंग भी की, पर तीन अनुरोधों के बावजूद अध्यक्ष ने संसद में उन्हें बोलने का अवसर ही नहीं दिया। इससे साफ है कि पीएम मोदी नहीं चाहते कि अडानी के साथ उनके रिश्ते का पर्दाफाश हो, ये कहा प्रेस वार्ता के दौरान गृह मंत्री ताम्रध्वज साहू ने। वहीं उन्होंने बीजेपी के ध्यान भटकाने की कवायद तीन हास्यात्मक आरोपों से साबित होती है कहा। राहुल गांधी ने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में क्या भाषण दिया, उस पर बातें शुरू कर दी। उनका स्पष्टीकरण देने के लिए लोकसभा स्पीकर ने उन्हें समय नहीं दिया।
लोकसभा में जब बोलने की कोशिश की तो सत्ता पक्ष की ओर से व्यवधान किया गया। राहुल की सदस्यता रद्द करने की मांग उठाई गई, लेकिन उसमें दम नहीं था। बाद में भारत जोड़ो यात्रा में महिलाओं की पीड़ा को लेकर राहुल गांधी ने जो भाषण दिया था, उसे लेकर माहौल बनाया जा रहा है। भारत जोड़ो यात्रा के दौरान कांग्रेस सीधे लोगों के पास गई और उनकी चिंताओं को सुना, जाना। महँगाई, बेरोजगारी, सामाजिक असमानता और संस्थानों पर कब्जा, इन सब मुद्दों को उठाया। साथ ही उन्होंने कहा, हम लोगों के इन मुद्दों को हमेशा उठाते रहेंगे और अपना संदेश सीधे लोगों तक पहुंचाते भी रहेंगे। साथ ही मंत्री साहू ने राहुल गांधी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भाजपा से लोकसभा के माध्यम से सवाल पूछ रहे हैं कि बीस हजार करोड़ रुपए अडानी के पास सेल कंपनियों से आया, वो किसका है? भाजपा बताए कि अडानी किसका मुखौटा है। इन सब सवालों का जवाब न देना पड़े, इसलिए भाजपा ने षड्यंत्र पूर्वक राहुल गांधी की लोकसभा से सदस्यता समाप्त कराई है।
आज जो प्रेस वार्ता का आयोजन हुआ उसका मूल उद्देश्य ये था कि अभी आदरणीय हमारे राष्ट्रीय नेता राहुल जी के लिए जो उनकी सदस्यता समाप्त करने का और उन पर उनको सदन में बोलने नहीं देने का, कोर्ट से सज़ा का जो अभी लगातार एपिसोड चल रहा है, उसके विषय में प्रेस वार्ता का आयोजन किया गया था। और हम लोगों का स्पष्ट मानना है कि राहुल गांधी जी ने एक सवाल किया था सदन के अंदर और सदन से बाहर कि अडानी के खाते में उनके जो सेल कंपनियाँ हैं उनमें लगभग बीस हज़ार करोड़ रुपया आया है, वो कहाँ से आया है, वो किसका पैसा है, इसकी जानकारी सदन में आनी चाहिए। तो उनको बोलने से रोका गया, उनका माइक बंद किया गया और बाहर भी जब उन्होंने कहा कि मोदी नाम पर लेकर के तो उसको कोर्ट में क्लेम किया गया। कोर्ट से जल्दी से जल्दी बहुत से आज भी प्रकरण पुराने रेल रोको आंदोलन का, अनेक धरना प्रदर्शन का, अनेक प्रकार की बातों का कोर्ट में पड़ा है कई सालों से, उन पर कोई फैसला आया नहीं है। और आदरणीय राहुल जी ने जो बात कही उसका आनन फानन में कोर्ट में पेश भी हो गया, स्टे भी लेने की बात आ गई, कोर्ट से फैसला भी हो गया। कोर्ट का हम लोग पूरा सम्मान करते हैं और कोर्ट का जैसे ही फैसला आया, संसद से उनकी सदस्यता माने एक दिन नहीं लगा और ख़त्म कर दिया गया। और जैसे ही ख़त्म किया गया, सांसद के रूप में उनको जो आवास आवंटन था उसको खाली करने, तो ये दर्शाता क्या है? राहुल जी की आवाज़ दबाने का, राहुल जी को परेशान करने का एक कुत्सित प्रयास केंद्रीय नेतृत्व के द्वारा किया जा रहा है। और राहुल जी ने इस बात को बहुत स्पष्ट तौर पर कहा है कि सदन में बोलने दिया जाए मुझको, मैं जवाब लेना चाहता हूँ। तो बीजेपी का हमेशा से एक सिद्धांत रहा है, जब उनके ऊपर कोई बात आती है तो उसको रोकने के लिए दूसरे तरफ वो घटनाक्रम कर देते हैं और यही राहुल जी के साथ वो लोग कर रहे हैं, जिसको आम जनता को जानकारी देना भी ज़रूरी है और लगातार इन बातों को करना भी ज़रूरी है कि राहुल जी ने जो बात उठाया कि मैं भ्रष्टाचार करने वाले लोगों के लिए कह रहा हूँ, भ्रष्टाचार जो कर रहे हैं वो सामने आना चाहिए, उजागर होना चाहिए। तो ये सारी बातें हैं, उन पर ही आज का पत्रकार वार्ता का आयोजन किया गया था।
ग्रैंड एशियन न्यूज़ के लिए दुर्ग से नसीम फारूकी की रिपोर्ट।